Hello everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए एक और बेहद ही खूबसूरत और प्यारा सा ये cardigan design लेके आई हूँ। देखो ये कितना ब्यूटीफुल बन के आया है। बैक साइड से कुछ इस तरीके का दिखता है। देखो ये बैक साइड से। इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। Baby sweater, girls jacket, gents sweater, ladies cardigan, kurti, high neck, girls top, किसी भी प्रोजेक्ट पे ये बहुत ही सुंदर बन के आएगा। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने 18 के मल्टीपल फंदे रखने होते हैं, 18 के मल्टीपल फंदे रखने होते हैं। और लास्ट के ये देखो, ये लास्ट के जो आठ फंदे हैं हमने डिज़ाइन को एडजस्ट करने के लिए एक्स्ट्रा रखने होते हैं। मेरे यहाँ से यहाँ तक 18 फंदे हैं, फिर यहाँ से यहाँ तक 18 फंदे हैं और लास्ट के ये आठ फंदे एक्स्ट्रा हैं। अगर आप लोगों ने इस तरीके का बॉर्डर डिज़ाइन डालना है तो मैंने इसकी वीडियो भी पहले अपलोड की हुई है। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो मैं इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और बॉर्डर भी डाल सकते हो इस पर, अगर आपको कोई और बॉर्डर पसंद है तो उसको भी डालने के बाद इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। चलो फिर स्टार्ट करते हैं इस डिज़ाइन को बनाना। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 44 फंदे डाल के रखे हुए हैं, चौवालीस फंदे डाले हैं। ये मेरे 36 फंदे डिज़ाइन के हैं, 36 फंदे डिज़ाइन के हैं और लास्ट के ये जो आठ फंदे हैं ये डिज़ाइन को एडजस्ट करने के लिए ये वाले फंदे देखो, ये लास्ट के आठ फंदे एक्स्ट्रा हैं। डिज़ाइन की हमारी फर्स्ट रो फ्रंट साइड से आएगी। आप लोगों ने अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालने हैं, उसके बाद इस डिज़ाइन को उस पर अप्लाई कर लेना है। डिज़ाइन की फर्स्ट रो है और फ्रंट साइड है। स्टार्टिंग के आठ फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। देखो ये पहले फंदे को उतार लेंगे, इसको भी हम अपने डिज़ाइन पे ही काउंट कर लेंगे। देखो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ फंदे हमने सीधे बना लिए। उसके बाद धागे को अपनी तरफ कर लेना है, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, एक और ये दो। धागा पीछे कर लेना है। अब हमने क्या करना है, एक, दो, तीन, इन तीन फंदों को हमने अभी ऐसे ही रहने देना है। और बैक साइड से देखो ये तीन फंदे बाद के, देखो ये एक, दो, तीन, ये जो तीन फंदे हैं उसके बाद ये जो तीन फंदे हैं देखो इस वाली सिलाई पे ले लेना है हमने इनको। देखो तीन फंदों को सिलाई पे ले लिया। पहले हमने छः फंदों को देखो सिलाई में से ड्रॉप कर लेना है। छः फंदे हैं ये हमारे। उसके बाद ये स्टार्टिंग के ये देखो ये तीन फंदों को भी इस वाली सिलाई पे हमने डाल लेना है। और ये जो इस वाली सिलाई के तीन फंदे हैं हमने इसी सिलाई पे इनको शिफ्ट कर लेना है, एक, दो और ये तीन।
हमने ये जो छः फंदे हैं, तीन फंदे हमने बैक साइड से बाद वाले आगे कर लिए हैं और जो पहले थे उनको हमने बाद में बनाना है। देखो इस तरीके से छः फंदों को हमने सीधा सीधा बना लेना है। इस तरीके से हमने केवल डाल लेनी है। देखो ये छः फंदे हैं हमारे। फिर हमने धागे को अपनी तरफ कर लेना है और यहाँ पे दो फंदे उल्टे बना लेने हैं, एक और ये दो। ये हमारा फर्स्ट पैटर्न यहाँ पे कंप्लीट हो गया। देखो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। यही अठारह फंदे हमने फिर से रिपीट कर लेने हैं। देखो ये धागे को हमने पीछे कर लेना है, आठ फंदे सीधे बना लेने हैं। देखो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ फंदे सीधे बना लिए। धागे को अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। फिर से हमने एक, दो, तीन, तीन फंदों को ऐसे ही रहने देना है। अभी बाद के तीन फंदे, देखो तीन फंदों के बाद जो तीन फंदे हैं इनको हमने बैक साइड से सिलाई पे इस तरीके से ले लेना है। फिर उसके बाद हमने छः फंदे ये सिलाई में से इनको ड्रॉप कर लेना है। उसके बाद ये स्टार्टिंग के जो छः फंदे हैं हमने इसी सिलाई में डाल लेने हैं। देखो एक, दो और ये तीन। उसके बाद ये ये जो इस वाली सिलाई के फंदे हैं, ये जो बाद वाले फंदे हैं, इनको भी हमने इसी सिलाई पे शिफ्ट कर लेना है। देखो एक, दो, तीन, तीन फंदे बाद के तीन फंदे पहले वाले। देखो इस तरीके से छः फंदे हो गए हमारे। इनको हमने फिर से सीधा सीधा बना लेना है, जैसे हमने फर्स्ट पैटर्न में अपना बनाया था। एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ कर लेना है। दो फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं, एक, दो। ये हमारा सेकंड पैटर्न भी कंप्लीट हो गया। धागा पीछे करके लास्ट के ये आठ फंदे एक्स्ट्रा वाले इनको हमने सीधा बना लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ।
डिजाइन की फर्स्ट रो फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है और बैक साइड है। यहाँ पे हमने क्या करना है, स्टार्टिंग के देखो ये जो एक्स्ट्रा वाले फंदे हैं इनको हमने उल्टा उल्टा बना लेना है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। अब हमने जो ये फ्रंट साइड में दो फंदे उल्टे बनाए थे, बैक साइड से इनको सीधा बना लेना है। यहाँ पे से हमारा डिजाइन स्टार्ट हो जाएगा। देखो ये एक और ये दो, दो फंदे हमने सीधे बना लिए हैं। उसके बाद धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और यहाँ पे हमने छः फंदे उल्टे बना लेने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। उसके बाद धागा पीछे कर लेंगे। ये जो फ्रंट साइड में उल्टे फंदे थे बैक साइड से सीधा बना लेंगे। एक और ये दो। धागा अपनी तरफ, फिर से हमने यहाँ पे आठ फंदों को उल्टा बना लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। देखो ये स्टार्टिंग के एक्स्ट्रा वाले फंदे थे हमारे आठ फंदे, दो, चार, छः, आठ। उसके बाद हमने दो फंदे सीधे बना लिए और छः फंदे उल्टे बना लिए, फिर से दो फंदे सीधे और ये आठ फंदे उल्टे। टोटल हमारे देखो ये यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह। फिर से हमने यही अठारह फंदे रिपीट कर लेने हैं। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा धागा अपनी तरफ, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, लास्ट के आठ फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं। ये हमारा सेकंड पैटर्न भी यहाँ पे बनके कंप्लीट हो गया है और नेक्स्ट रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हमारी थर्ड रो है और फ्रंट साइड है। स्टार्टिंग के आठ फंदे हम सीधे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागा अपनी तरफ, फिर से दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, छः फंदे सीधे, एक। यहाँ पे जो हमने केवल डाली थी यहाँ पे अभी हमने सीधे बना लेने हैं छः फंदे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और ये हमारा फर्स्ट पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से यही अठारह फंदे हमने रिपीट कर लेने हैं। देखो ये दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह। उसके बाद फिर से रिपीट कर लेंगे। आठ फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। लास्ट के एक्स्ट्रा वाले फंदे इनको हमने सीधा बना लेना है आठ फंदों को। ये हमारी थर्ड रो भी फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है। अब हमारी फोर्थ रो है, बैक साइड है। देखो हमने जो हमने पहली रो बनाई थी बैक साइड से उसको ही बार बार रिपीट कर लेना है। देखो ये इस तरीके से स्टार्टिंग के एक्स्ट्रा वाले फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं, आठ फंदे। धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, यहाँ से हमारा pattern स्टार्ट हो जाएगा। दो फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे। ये हमारा फर्स्ट pattern यहाँ पे कंप्लीट हो गया। धागे को पीछे करके फिर से हमने यही रिपीट कर लेना है फर्स्ट pattern को ही। दो फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे, लास्ट वाले ये। ये हमारी फोर्थ रो भी बैक साइड से कंप्लीट हो गई है। अब हमारी फिफ्थ रो है, फ्रंट साइड है। फिर से हमने फिफ्थ रो को पहले वाली रो की तरह ही रिपीट कर लेना है। आठ फंदे स्टार्टिंग के सीधे बना लेंगे। धागे को हमने अपनी तरफ कर लेना है। दो फंदे उल्टे, फिर से हमने छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। फिर से हमने फर्स्ट pattern यही रिपीट कर लेना है सेकंड pattern को। आठ फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, छः फंदे सीधे।
धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। लास्ट के ये आठ फंदे एक्स्ट्रा वाले, इनको हमने सीधा बना लेना है आठ फंदों को। ये हमारी फिफ्थ रो भी फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है। अब हमारी सिक्स रो है, बैक साइड है। देखो हमने पहले वाली सिलाइयों को ही रिपीट कर लेना है बैक साइड से। आठ फंदे स्टार्टिंग के उल्टे, दो सीधे। यहाँ से हमारा जो ये सीधे फंदे हैं पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा। दो फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे। फिर से यही रिपीट कर लेना है। दो फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, लास्ट के ये आठ फंदे उल्टे बना लेने हैं। तो मैं सिक्स रो बैक साइड से कंप्लीट कर लेती हूँ। अब हमारी सेवेंथ रो है, फ्रंट साइड है। अब हमने क्या करना है, अब की बार स्टार्टिंग के जो हम ये आठ फंदों को सीधा बना रहे थे, अब की बार हमने आठ फंदे उल्टे बना लेने हैं। देखो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ फंदे उल्टे बना लिए और ये जो उल्टे फंदे हैं इनको तो उल्टा ही बना लेना है, एक और ये दो। धागा हमने पीछे कर लेना है। फिर से हमने ये जो स्टार्टिंग के तीन फंदे हैं छोड़ देने हैं और ये बैक साइड से देखो ये तीन फंदे ये बाद के, इनको हमने बैक साइड से सिलाई पे लेके इस तरीके से सिलाई से फंदों को निकाल लेंगे और उसके बाद ये बाद के जो फंदे हैं उनको आगे कर लेना है और ये जो स्टार्टिंग के तीन फंदे हैं इनको हम पीछे कर लेंगे। देखो इस तरीके से, जैसे हमने फर्स्ट स्टार्टिंग वाली सिलाई पे बनाया था। फिर हमने छः फंदों को ये सीधा बना लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक और ये दो। सेकंड पैटर्न भी कंप्लीट हो गया और लास्ट के ये जो आठ फंदे हैं इनको हमने उल्टे बना लेने हैं।
ये हमारी सेवेंथ रो फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है। अब हमारी एट्थ रो है, बैक साइड है, इसको हमने पहले की तरह ही बना लेना है। तो मैं बैक साइड से ये वाली रो भी कंप्लीट कर लेती हूँ। आठवीं रो बैक साइड से कंप्लीट हो गई है, नौवीं रो है फ्रंट साइड है। फिर से हमने स्टार्टिंग के देखो आठ फंदे उल्टे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। और ये जो उल्टे फंदे हैं इनको भी उल्टे बना लेंगे। टोटल दस फंदे उल्टे बना लिए यहाँ पे हमने। धागा पीछे कर लेना है। फिर से हमने ये जो छः फंदे हैं इनको सीधा बना लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। फिर से हमने यही अठारह फंदे रिपीट कर लेने हैं। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, आठ फंदे उल्टे, ये जो सीधे वाले फंदे हैं, ये जो उल्टे वाले फंदे हैं दो, इनको भी उल्टा ही बना लेंगे। टोटल दस फंदे उल्टे बना लिए। धागा पीछे करने के बाद यहाँ पे हमने छः फंदे सीधे बना लेने हैं। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, दो फंदे उल्टे। सेकंड pattern भी कंप्लीट हो गया। लास्ट के ये आठ फंदे हैं, इनको हमने उल्टा ही बना लेना है एक्स्ट्रा वाले फंदों को। नौवीं रो हमारी फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो मैं बैक साइड से पहले की तरह ही कंप्लीट कर लेती हूँ। दसवीं सिलाई हमारी बैक साइड से कंप्लीट हो गई है। अब हमारी ग्यारहवीं रो है, फ्रंट साइड है। यहाँ पे हमने देखो स्टार्टिंग के जो हम ये आठ फंदे उल्टे बना रहे थे, अब की बार हमने इनको सीधा बना लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर से छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। फिर से सेकंड pattern यही रिपीट कर लेंगे, यही अठारह फंदे, आठ फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर से छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर से लास्ट के ये आठ फंदे एक्स्ट्रा वाले फंदे, ये यहाँ पे तक हमारा सेकंड पैटर्न कंप्लीट हो गया था। फिर से ये लास्ट के आठ फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। ग्यारहवीं रो फ्रंट साइड से कंप्लीट हो गई है। बारहवीं रो को मैं बैक साइड से कंप्लीट कर लेती हूँ पहले की तरह ही। बारहवीं सिलाई बैक साइड से कंप्लीट हो गई है और ये हमारा यहाँ पे डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। फिर से यही बारह सिलाइयाँ आपने रिपीट कर लेनी है और अपने पूरे प्रोजेक्ट पे इसको अप्लाई कर लेना है। अगर आप लोगों को वीडियो नहीं समझ में आ रही है, डिज़ाइन नहीं समझ में आ रहा है, तो आप स्टार्टिंग से फिर से वीडियो को देखिए तो ज़रूर डिज़ाइन समझ में आएगा। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना इसको। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा देना ताकि मैं इस तरीके की कोई भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। Thanks for watching.